Hello everyone, welcome back to Fun and Chill. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ लेटेस्ट हॉटस्टार पे आई new series mystery of the Moksha Island को। सो फ्रेंड्स, इस सीरीज में है टोटल 8 एपिसोड्स और आज मैं ये सारे एपिसोड्स इस एक ही वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। So I hope you will enjoy it. तो चलिए आपका और वक्त ना लेते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड 1 के स्टार्टिंग में हम देखते हैं एक प्लेन क्रैश का सीन, जिसके बाद न्यूज़ में बताया जाता है कि एक फेमस साइंटिस्ट विश्वाक सेन की उस प्लेन क्रैश में मौत हो गई है। विश्वाक सेन काफ़ी सालों से अपने Island Moksha पर रिसर्च कर रहे थे और उनकी बनाई हुई संजीवनी मेडिसिन से काफ़ी सारे लोगों का भला हुआ है। विश्वाक सेन की एक कंपनी भी थी जिसकी कीमत हजारों करोड़ की है। इसीलिए अब हर जगह उस कंपनी का सीईओ कौन बनेगा और उन हजारों करोड़ का मालिक कौन होगा, इसी के बारे में बात हो रही थी। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है एक स्नाइपर पर जिसका नाम है विकी, और वो किसी अमीर लेडी को मारने आया था। तभी उस लेडी के बच्चे उसके पास आते हैं जिसे देख विक्की को अपनी माँ और बहन की याद आती है, इसीलिए वो गोली चलाने से मना कर देता है। इस पर जिसने विक्की को हायर किया था वो भड़क जाता है और विक्की को मारने के लिए निकलता है, लेकिन विक्की वहां से भाग जाता है। अब जैसे ही विक्की घर पहुंचता है तो वहां एक लेटर पड़ा था जिसमें लिखा था, मैं तुम्हारा बाप हूं विश्वाक सेन और मेरे मरने के बाद मैं चाहता हूं कि मेरी सारी जायदाद मेरे बच्चों के नाम हो जाए, इसीलिए अगर जायदाद पानी है तो सबको मेरे Moksha Island पर आना होगा। वहीं हम देख पाते हैं कि एक ऐसा ही लेटर कई सारे परिवार के पास आया है, यानी ये सब लोग उस Island पर जाएंगे जो कि किसी न किसी तरह से विश्वाक सेन के रिश्ते में लगते हैं। अब यहाँ विकी सोचता है कि शायद उस Island पर उसकी बहन भी उसे मिल जाएगी, इसीलिए वो भी वहां जाने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद विक्की सीधा उसी जगह आता है जहां से इन्हें बोट के जरिए Moksha Island पर ले जाया जाएगा। वो देखता है कि यहाँ तो काफ़ी सारे लोग आए हैं। विक्की सोचने लगता है कि इसमें से मेरी बहन कौन हो सकती है। वहीं हम एक लड़के को देखते हैं जो फ़ोन में गेम खेल रहा था, लेकिन तभी उस लड़के के पापा उसे इतनी बुरी तरह डांटते हैं कि वो सहम जाता है और हमें पता चलता है कि वो लड़का अपने पापा से बहुत डरता है। जो भी उसके पापा कहते हैं वो वही करता है। एनीवेज, अब यहाँ पर इन्हें बोट लेने आ जाती है और सब वहाँ से Moksha Island की ओर निकल लेते हैं। वहीं एक लड़का भाग के आता है जिसकी बोट छूट गई थी, इसलिए वो पानी में तैरता हुआ बोट तक पहुंचता है और यहाँ उसे दिखती है एक लेडी जिसे मन ही मन वो पसंद करने लगता है। हालांकि लड़का बातचीत में काफ़ी ज़्यादा बदतमीज था। विक्की भी यहाँ सोच रहा होता है कि विश्वाक सेन के इतने सारे वारिस कैसे हो सकते हैं। फिर थोड़ी देर बाद सब लोग Island पर पहुंच जाते हैं जहां उनकी सर्विस के लिए काफ़ी सारे सर्वेंट आए हुए थे। अब इन्हें यहाँ से कार के जरिए एक रिजॉर्ट ले जाया जाता है जहाँ सब रुकेंगे और इन्हीं में से एक दादी भी थी जो काफ़ी ज़्यादा डरी हुई लग रही थी। उनका कहना था कि हमें यहाँ आना ही नहीं चाहिए था, वो विश्वाक सेन कुछ भी कर सकता है।
इसके बाद जैसे ही सब लोग रिजॉर्ट पहुंचते हैं तो वहां माया नाम की लड़की आती है जो कहती है, मैं विश्वाक सेन के मिस्ट्रेस हूँ। फिर वो सबके सामने विश्वाक सेन की आखिरी वीडियो प्ले करती है जिसमें वो कहता है, मैं अपनी 24,000 करोड़ की वसीयत तुम सब में बराबर बांट दूंगा, पर उसके लिए तुम्हें इस Island पर पूरे एक हफ्ते के लिए रहना पड़ेगा ताकि मेरा परिवार आपस में एक दूसरे को जान पाए। ये सुनकर सब लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि कोई भी इस Island पर रुकना नहीं चाहता था और यहाँ तो फ़ोन के सिग्नल तक नहीं आते। फिर माया कहती है, आप में से ही किसी एक को विश्वाक सेन की कंपनी का सीईओ बनाया जाएगा और जो कोई भी अभी जाना चाहता है वो जा सकता है, लेकिन उसे विश्वाक सेन की प्रॉपर्टी में से कुछ भी नहीं मिलेगा। इसीलिए सोच लेना, जितने कम लोग होंगे वो पैसा उतना ही ज़्यादा मिलेगा। इस पर सब लोग भड़कने लगते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। इसी वक्त एक कपल होता है जो कि कहता है, हम तो यहाँ से जा रहे हैं, हमें पैसा वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए, और वो यहाँ से निकल जाते हैं। हालांकि यहाँ बाकी लोग कहते हैं कि चलो एक हफ्ते की तो बात है, मैनेज कर लेंगे। विकी सोचता है कि ये विश्वाक सेन की मौत भी तो एक Mystery है, मुझे सब कुछ पता लगाना होगा। साथ ही वो ये चीज़ भी नोटिस करता है कि यहाँ जितने भी सर्वेंट हैं वो बिना कुछ बोले सिर्फ अपना काम करते हैं, लाइक एक रोबोट। इसके बाद हम एक लड़के को देखते हैं जो उसी परिवार से था। उसके पीछे एक डरावना सा आदमी आता है एंड then यहीं पर एपिसोड 1 खत्म होता है। एपिसोड 2 के स्टार्टिंग में हम भाई बहन को देखते हैं जो अपनी माँ से छुप रहे थे। तभी लड़का कहीं छुपने जाता है और उसकी माँ को कोई आदमी आकर मार डालता है, जिसके बाद विक्की की आंख खुलती है, यानी वो लड़का कोई और नहीं विक्की था। फिर हम उसी डरावने से आदमी को देखते हैं जो उस जंगल में ही घूम रहा था। वहीं पर एक लड़की खेलते हुए आती है जो कि Island के प्राइवेट एरिया में जाने वाली थी, लेकिन एक सर्वेंट आकर उसे वापस रिजॉर्ट पर ले जाता है। इसके बाद विक्की जंगल के एरिया में आकर सब पर नजर रखने लगता है। वो कुछ सर्वेंट को देखता है जो कहीं जा रहे थे। तभी उसे वहां माया दिखाई देती है जो कि नहा कर बाहर आ रही थी। ये देखकर विक्की वहां से चला जाता है। फिर जब सब लोग लंच करने साथ आते हैं तो विक्की अपनी बहन को ढूंढने लगता है, पर उसे समझ नहीं आता कि किससे पूछूं। इसीलिए वो उसी बूढ़ी दादी के पास आता है और पूछता है, आप विश्वाक सेन से इतना डरती क्यों हैं? तब वो बताती है कि वो बहुत खतरनाक था। विक्की पूछता है कि आप उनकी लगती क्या है, और ये कहानी फिर पास्ट में जाती है। असल में विश्वाक सेन एक हॉस्पिटल में डॉक्टर था और ये बूढ़ी दादी नर्स। विश्वाक सेन एक जीनियस था जो कि किसी को भी अपनी आंखों से अपने कंट्रोल में ले लेता था। ये नर्स भी उसके प्यार में पड़ गई थी, जिसके बाद इन दोनों ने शादी कर ली। फिर वो दादी बताती है कि उसके सपने बहुत ही बड़े थे, इसीलिए उसने मुझे और मेरे बच्चों को छोड़ दिया। फिर यहाँ सब लोग खाना खाने लगते हैं और तभी वेंकट नाम का आदमी अपनी बीवी के पास आता है और कहता है, तुम्हारा भाई जगदीश कहीं नहीं मिल रहा, उसका ये जॉइंट पड़ा मिला है। जिस पर सब लोग टेंशन में आ जाते हैं। एंड फ्रेंड्स, आपको ये बता दूं कि ये जगदीश वही लड़का है जो एपिसोड 1 के एंड में उस दानव जैसे आदमी के सामने आ गया था, यानी कि वो उसे उठा ले गया होगा।
अब सब लोग कहते हैं कि जगदीश को ढूंढ के लाना होगा, इसीलिए विक्की दो दो लोगों की टीम बनाता है और सब लोग जगदीश को ढूंढने निकल जाते हैं। वहीं हम देखते हैं कि इस जंगल में काफ़ी अजीब अजीब सी चीज़ें भी हैं। अब विक्की माया के पास आता है और जगदीश के बारे में पूछने लगता है, लेकिन यहाँ तो माया विक्की को ही सेड्यूस करती है और बताती है कि इस Island को विश्वाक सेन ने ही बनाया है और तुम उन्हें यहाँ का भगवान भी कह सकते हो। इधर हम एक लड़के और लड़की को देखते हैं जो जगदीश को ही ढूंढ रहे थे, लेकिन तभी उनकी तरफ वही दानव बढ़ने लगता है। वहीं यहाँ पर एक सर्वेंट रूम में आता है जहाँ पर एक लेडी नहा रही थी। वो सर्वेंट को देखकर हल्ला मचा देती है और यहाँ भीड़ लग जाती है। तब सबको पता चलता है कि सर्वेंट तो अंधा है, जिसके बाद उसे छोड़ दिया जाता है। इधर एक लड़की उसी लड़के को सिड्यूस करने लगती है जिसके पापा उसे टॉर्चर करके रखते थे, लेकिन वो लड़का तो उसे धक्का देकर चला जाता है। अब यहाँ विक्की को फुटप्रिंट मिलते हैं जिससे वो कहता है कि शायद ये जगदीश के हो सकते हैं और विक्की की इन्वेस्टिगेशन स्किल्स को देखकर जगदीश की बहन हैरान हो जाती है। वो विक्की और माया से पूछती है कि यहाँ तो दो बोट खड़ी थी, तो एक कहाँ चली गई, जिस पर माया कहती है कि शायद जगदीश एक बोट से चला गया होगा। इधर वही लड़का उदास बैठा था जो फोन में रिकॉर्ड कर रहा था कि वो अपने पापा से कितना डरता है, वो इस जिंदगी से परेशान हो चुका है। और बाहर उसी लड़के के पापा अरुण को उसका भाई कह रहा था, भैया आप माँ से बात क्यों नहीं करते, उन्हें माफ़ कर दीजिए। पर अरुण मना कर देता है कि ऐसा नहीं हो पाएगा। अब किस कारण से वो अपनी माँ से बात नहीं करता, हमें वो आगे पता चलेगा। इधर सब लोग यही बात कर रहे थे कि एक आदमी तो गायब हो गया। तभी उनमें से एक लड़की कहती है, अगर कोई भी मरेगा तो एक हिस्सा और कम हो जाएगा। अब इससे सब लोग टेंशन में आ जाते हैं। इसके बाद हम विक्की को देखते हैं जिसने सारे मेंबर्स की फ़ोटो लगाई हुई थी और साथ में एक गन रखी थी ताकि कोई परेशानी आए तो गन काम आ सके। उसी समय विक्की देखता है कि एक सर्वेंट प्राइवेट एरिया की तरफ जा रहा है, इसीलिए वो उसका पीछा करने लगता है। ऐसे में उसे जगदीश की बहन यानी झांसी देख लेती है और उसे उस पर शक होता है कि ये जा कहाँ रहा है। अब विक्की उस Island के प्राइवेट एरिया को देखकर हैरान हो जाता है। तभी उसे किसी के चिल्लाने की आवाज़ आती है और वो जाकर देखता है तो वहाँ पर एक आदमी मरा पड़ा था। और इसी के साथ यहाँ पर एपिसोड 2 खत्म होता है। फ्रेंड्स, एपिसोड 3 की शुरुआत होती है विश्वाक सेन के पास्ट से, जहाँ हमें पता चलता है कि वो किसी की ब्रेन सर्जरी कर रहा था। तब हमें पता चलता है कि वो बॉडी का यूज़ अपने एक्सपेरिमेंट के लिए भी करता है। इसके बाद विश्वाक घर आता है और जहां उसकी बीवी और बच्चे थे, वो सीधा अपने एक प्राइवेट रूम में जाकर एक्सपेरिमेंट करने लगता है। फिर जब उसकी बीवी कमरे में आती है तो वो उसे डांट कर भगा देता है और इसी के साथ हमें ये पता चलता है कि विश्वाक ब्रेन पर ही एक्सपेरिमेंट कर रहा है।
अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहां दो बहनें बातें करती हुई जा रही थी। तभी उनमें से बड़ी बहन निक्की फ़ोन के सिग्नल देखने चली जाती है। फिर सब लोग जब लंच कर रहे थे तभी एक आदमी पूछता है कि इस Island पर कल रात भूकंप जैसा क्या आया था, पर सर्वेंट बिना जवाब दिए चला जाता है। तभी एक लड़की आकर बताती है कि एक लाश मिली है और सब उसे देखने चले जाते हैं। वहां जाकर पता चलता है कि यह तो झांसी के पति वेंकट की लाश है जो पत्थर से टकराकर मारा गया। पहले जगदीश का गायब होना और अब अपने पति की लाश देखकर झांसी को बहुत गुस्सा आता है। यहाँ सब लोग विक्की पर इल्ज़ाम लगाने लगते हैं कि इसने लाश को पहले देखा तो इसी ने मारा होगा, लेकिन इसके साथ ही कुछ लोग विक्की की साइड भी लेते हैं। तब माया आकर बताती है कि Island पर अक्सर भूकंप आते हैं, इसीलिए वेंकट का बैलेंस बिगड़ा होगा और उसका ये हाल हो गया। तभी झांसी कहती है कि तुम पुलिस को बुलाओ, मुझे इसकी जांच करानी है क्योंकि ज़रूर मेरे पति का मर्डर हुआ है। और माया अपने लोगों को शहर से पुलिस लाने के लिए बोल देती है। अब ये लोग वेंकट की लाश को एक रेफ्रिजरेटर में रखवा देते हैं ताकि पुलिस आए तो लाश की जांच कर पाए। उसी समय वो दादी कहती है, हमें यहाँ आना ही नहीं चाहिए था, पर कोई भी उनकी बात नहीं सुनता। वहीं वो आदमी अरुण अपनी माँ को डांट के चुप करा देता है। इसके बाद उनमें से एक लड़का और लड़की दादी के पास आते हैं और पूछते हैं, अरुण अंकल आपसे बदतमीजी से बात क्यों करते हैं? जिस पर दादी उन्हें भगा देती है, ये तुम्हारे मतलब की बात नहीं है। हालांकि इसी वक्त हमें पास्ट का सीन भी दिखाया जाता है, जहां हम देखते हैं जब अरुण छोटा था तब ये लेडी एक आदमी को बता रही थी कि मेरे पति विश्वाक अपने एक्सपेरिमेंट के चक्कर में पूरे राक्षस बनते जा रहे हैं। जिस पर वो आदमी कहता है, काश तुमने मुझसे शादी की होती तो हम खुश रहते। और ये बात अरुण सुनकर गुस्से में चला जाता है। शायद यही कारण है कि अरुण अपनी माँ से आज तक ठीक से बात नहीं करता। एनीवेज, अब प्रेजेंट में निक्की फ़ोन के सिग्नल खोजते खोजते काफ़ी आगे आ जाती है और तभी उसे ज़मीन में एक चैम्बर दिखता है जिसे वो उठाती है। जैसे ही वो उसे चेक करने के लिए आती है, ऊपर से चैम्बर बंद हो जाता है और निक्की अंदर ही फंस जाती है। उधर रिजॉर्ट में झांसी प्रेगनेंसी की हालत में भी अपने पति के कातिल का पता लगाने में जुटी रहती है। उसकी बातों से हमें पता चलता है कि वो क्रिमिनल लॉयर है, इसीलिए वो जानती है कि क्रिमिनल को कैसे पकड़ना है। वो सब लोगों के रूम को चेक करती है और जैसे ही वो विक्की के रूम में आती है तो सबकी फोटो और गन देखकर हैरान हो जाती है। वो विक्की से पूछती है कि तुम उस दिन प्राइवेट एरिया की तरफ क्यों जा रहे थे? तब विक्की बताता है कि वो सर्वेंट का पीछा कर रहा था। तभी वहां पर मुन्ना नाम का आदमी आकर झांकने लगता है कि ये दोनों बात क्या कर रहे हैं। फिर जब विक्की बाहर आता है तो मुन्ना उसे पकड़ लेता है कि तेरे कमरे में हमारी फोटो क्यों है, ज़रूर तू ही कातिल होगा। लेकिन वहां माया आकर लड़ाई बंद करवा देती है।
इधर हम निक्की को देखते हैं जो चैम्बर के अंदर मदद के लिए आगे बढ़ रही थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। अब जैसे ही शाम हो जाती है तो निक्की की बहन बताती है कि दीदी भी गायब है। सब लोग टेंशन में आ जाते हैं कि लोग गायब होते जा रहे हैं। वहीं यहाँ आकाश के पास वही लड़की आती है और उसके बहाने से भेजकर उसका फ़ोन लेकर अपने पास रख लेती है। फिर जैसे ही आकाश वापस आता है तो अपना फ़ोन ढूंढने लगता है और वही लड़की ने अब तक आकाश के फ़ोन में उसके कुछ प्राइवेट फ़ोटोज़ और वीडियोज़ देख ली थी। अब जैसे ही आकाश अपना फ़ोन मांगता है तो लड़की वहाँ से भागती है और भागते भागते पहुँच जाती है आकाश के पापा अरुण के कमरे में। तब अरुण उससे फ़ोन मांगता है कि दिखाओ क्या छुपा रहे थे, और तब रिवील होता है कि आकाश तो गे है, जिसमें वो एक लड़की के साथ था और ये देखकर सब हैरान हो जाते हैं। अब इतना सब होने के कारण अरुण को बहुत गुस्सा आता है और वो बदनामी के डर से जंगल की ओर चल देता है। तब आकाश भी अपने पापा को ढूंढने निकलता है। इधर निक्की चैम्बर में आगे बढ़ती जा रही थी। वहीं हम उसी दानव को देखते हैं जो किसी का मांस खा रहा था और वहीं आकाश भी अपने पापा को ढूंढने आ रहा था। थोड़ी ही दूर पर आकाश को अपने पापा दिखते हैं और वो उन्हें मनाने लगता है, लेकिन अरुण तो अपने बेटे को मारना शुरू कर देता है और फिर गुस्से में एक लकड़ी उठाकर आकाश को मारता है। एंड यहीं पर ख़त्म होता है एपिसोड 3। एपिसोड 4 की स्टार्टिंग भी पास्ट से ही होती है, जहां हम पास्ट में विश्वाक सेन को एक ह्यूमन ब्रेन पर एक्सपेरिमेंट करते हुए देखते हैं। तभी वहां उसकी बीवी और उसका लवर पुलिस को लेकर आते हैं क्योंकि वो साइको हो चुका था और पुलिस उसे अरेस्ट करके ले जाती है। इसके बाद जब विश्वाक को कोर्ट में पेश किया जाता है तो जज उसे मेंटल असाइलम भेज देता है क्योंकि उसकी मेंटल कंडीशन ठीक नहीं थी। उस असाइलम में विश्वाक को बहुत टॉर्चर किया जाता है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहां सब लोग निक्की को ढूंढ रहे थे। वहीं विक्की माया से मिलने आता है, जहां माया उसे फिर से सिड्यूस करने लगती है। तब विक्की माया से पूछता है कि वो सर्वेंट रात को जंगल में क्यों जाता है। तब माया बताती है कि वो पावर सप्लाई देखने जाता है और कुछ नहीं। हालांकि माया की बातों से समझ आ रहा था कि वो कुछ छुपा रही है। साथ ही माया कहती है कि शायद तुम्हारी बहन भी यहीं कहीं होगी, जो शायद तुम्हें मिल भी सकती है। तभी यहाँ निक्की की बहन को एक लाश मिलती है और उसके चिल्लाने की आवाज़ सुनकर सब उस जगह पहुंच जाते हैं। वहाँ विक्की और माया भी उस जगह जाने लगते हैं। माया कहती है कि ये सब तुम में से ही कोई कर रहा है, जो सुनकर विक्की के होश उड़ जाते हैं। अब यहाँ ये लोग लाश देखते हैं तो ये अरुण की लाश थी। वहीं एक लेडी जब चाय पी रही थी तब उसे रिजॉर्ट में आकाश आता दिखता है, जो काफ़ी डरा हुआ था। ये लेडी समझ जाती है कि ज़रूर कुछ तो गड़बड़ है। अब अरुण की लाश को रेफ्रिजरेटर में डाल दिया जाता है और लाश की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब थी। इसे देखकर उसकी माँ अपने आप को संभाल नहीं पाती।
अब सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाता है जहां अरुण अपने बेटे को जान से मारने वाला था, लेकिन आकाश एक पत्थर से अरुण को ही जान से मार डालता है और भाग जाता है। इसीलिए आकाश काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था। इसके बाद सब लोग माया को घेर लेते हैं कि पुलिस क्यों नहीं आई और निक्की कहाँ है, लेकिन माया किसी भी बात का जवाब नहीं देती और ये कहकर चले जाती है कि यहाँ सेफ रहना तुम सबकी जिम्मेदारी है, मेरी नहीं। साथ ही वो उन्हें ये भी बताती है कि हो सकता है तुम में से ही कोई एक दूसरे को मार रहा हो। ये सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। इधर हम निक्की की बहन को देखते हैं जिससे उसका फ्रेंड मिलने आता है और वो दोनों बातें करते करते यहीं सो जाते हैं। फिर यहाँ एक सर्वेंट झांसी को इशारे से नीचे बुलाता है और वो झांसी के सामने रिवील करता है कि एक हफ्ते पहले जब मेरी नींद खुली तो मैं इस Island पर था। मेरे सिर पर एक डिवाइस थी। मेरे साथ के सभी लोग रोबोट की तरह काम करते हैं, पर मेरा ब्रेन अभी तक उनकी तरह नहीं बना। इसीलिए मैं आपको सच बता रहा हूँ और मुझे भी उस Island से बाहर निकलना है क्योंकि बाहर मेरी एक छोटी बच्ची है। जिस पर झांसी उसकी बात मान लेती है और कहती है हम सच का पता लगा लेंगे कि आखिर यहाँ चल क्या रहा है। वो सर्वेंट बताता है कि यहाँ पर एक सीक्रेट बेसमेंट है, लेकिन वो कहाँ है ये किसी को नहीं पता। वहीं दूसरी तरफ हम निक्की को देखते हैं जो शायद उसी बेसमेंट में आगे बढ़ रही थी। वो थोड़ा आगे आकर देखती है तो यहाँ एक रूम था जिसमें आकर जब वो चीज़ें देखने लगती है तब उसी समय अलार्म बजता है और वो एक अलमारी में छुप जाती है। इधर हम एक कपल को देखते हैं जो इंटीमेट हो रहे थे और लेडी अपने पति से कहती है यहाँ सब लोग मर रहे हैं, इसलिए कोई हमें मारे इससे पहले हमें उन्हें मारना होगा। अब अगले दिन विक्की झांसी के पास आता है तो झांसी उसे नौकर वाली बात बताती है कि यहाँ एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया है और वो विक्की के साथ उसे देखने चली जाती है। फिर उस एरिया के पास पहुंचकर विक्की बताता है कि माया ने कहा था कि सर्वेंट यहाँ पर पावर सप्लाई देखने आता है, जिसके बाद ये लोग उस सर्वेंट को बुलाकर यहाँ का गेट खुलवाते हैं और हर चीज़ की जांच करते हैं, पर उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। हालांकि यहाँ पर हैरानी वाली बात तो ये थी कि सोलर पैनल्स वगैरह कुछ भी काम नहीं कर रहे थे। इधर निक्की की बहन नताशा को उसकी माँ ढूंढ रही थी और नताशा तो उसी लड़के के साथ थी। तभी नताशा की माँ आकर लड़के को चाटा लगा देती है और गुस्से में नताशा लड़के को किस कर लेती है कि मुझे ये पसंद है। ये देखकर नताशा की माँ गुस्से में लड़के के माँ बाप के पास आती है और उन्हें सुनाने लगती है कि तुम्हारे लड़के ने मेरी बेटी को फंसाया है। इस पर लड़के के माँ बाप भी नताशा की माँ को सुनाने लगते हैं और इनकी बातों से हमें समझ आता है नताशा की माँ और उस लड़के के पापा भाई बहन हैं। गुस्से में लड़के के पापा बोल पड़ते हैं, तू मेरी सगी बहन नहीं है, तू तो नाजायज़ है। तब नताशा की माँ अपनी माँ यानी उसकी दादी से पूछती है कि क्या ये सच है, जिस पर दादी कुछ नहीं बोलती। तब लड़के के पापा रिवील करते हैं कि तेरे असली पापा तो वही माँ के लवर थे जिसके साथ मिलकर माँ ने विश्वाक सेन को जेल पहुंचाया था। ये सब सुनकर वो टूट जाती है। हालांकि इस बात पर विकी को बहुत गुस्सा आता है। वो सबको डांट कर चला जाता है, तुम लोग इंसान हो ही नहीं जो यहाँ बातें कर रहे हो। इसके बाद वो दादी रोते हुए अलग जगह आती है क्योंकि अब उनकी बेटी को भी सच पता चल गया था। वो चक्कर खाकर नीचे गिर जाती है।
वहीं हम एक बूढ़े आदमी को देखते हैं जिसे एकदम से विश्वाक सेन की झलक दिखाई देती है। वो कहता है ये तो अभी जिंदा है। और फिर हम देखते हैं कि ये सब कुछ कोई कैमरे के जरिए देख रहा है, जहां वो दादी गिरकर मर चुकी है। एंड then यहाँ रिवील होता है कि ये तो विश्वाक सेन है, उसने तो अपनी मौत का झूठा नाटक किया था। इसके बाद विश्वाक सेन हंसते हुए कहता है असली खेल तो अब शुरू होगा। एंड फ्रेंड्स, इसी के साथ एपिसोड 4 यहाँ खत्म होता है। I hope आप ये मिस्टीरियस वेब सीरीज एंजॉय कर रहे होंगे। सो विदाउट इंटरप्टिंग आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स, एपिसोड 5 की स्टार्टिंग होती है अगेन पास्ट से, जहां हम देखते हैं कि विश्वाक सेन अपने बेटे के साथ एक लैब में आता है, जहां आते ही विश्वाक सेन उसे आइसक्रीम का लालच देकर मशीन से कनेक्ट कर देता है। इसके कारण उस लड़के का ब्रेन डैमेज हो जाता है। तभी वहां विश्वाक की पहली बीवी आ जाती है। वो विश्वाक से लड़ती है और अपनी बेटी से अपने भाई को ले जाने के लिए कहती है। तब विश्वाक फिर से अपनी बीवी को अपनी बातों से काबू में कर लेता है और फिर गुस्से में उसे छत से धक्का दे देता है, जिससे वो मर जाती है। एंड इसी के साथ हमें ये दिखाया जाता है कि विश्वाक ने जिस बच्चे के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था वो कोई और नहीं बल्कि वही बूढ़ा आदमी था जिसकी दिमागी हालत उस समय से खराब हो गई थी। अब सीन प्रेजेंट में आता है, जहां इसी आदमी के पास उसकी बहन की बेटी और बेटा आते हैं। यह आदमी लड़के को बुलाकर कहता है तू मेरा भांजा नहीं हो सकता, जिससे वो लड़का चुपचाप चला जाता है। इधर हम बाकी लोगों को देखते हैं जहां एक फैमिली बात कर रही थी कि हमें ये Island छोड़ देना चाहिए वरना बच्चों की जान को खतरा हो सकता है। लेकिन यहाँ निक्की की माँ कहती है कि मैं अपने बेटी के बगैर कहीं नहीं जाऊंगी, इसीलिए सब फिर से उसकी खोज में लग जाते हैं। इधर हम उसी सर्वेंट को देखते हैं जो तैयार होकर अपने रूम से निकलता है और तभी उसके रूम में झांसी आ जाती है क्योंकि उसे उस पर शक था। अब झांसी जैसे ही छानबीन शुरू करती है तो वो सर्वेंट रूम में आकर झांसी को पकड़ लेता है। इधर निक्की की फैमिली निक्की को ढूंढने जा रही थी, तब विक्की आकर सबको रोकता है कि ये जंगल बहुत खतरनाक है, पर कोई भी उसकी बात नहीं सुनता। फिर जैसे ही ये लोग थोड़ा आगे आते हैं तो देखते हैं कि यहाँ तो एक लेडी की लाश है और इन्हें याद आता है कि ये तो वही है जो सबसे पहले इस Island को छोड़कर गए थे, जब इन्होंने कहा था हमें पैसा वगैरह कुछ नहीं चाहिए, यानी इन लोगों ने इसे और इसके पति को भी मार डाला। ये देखकर उनकी हालत खराब हो जाती है और निक्की के पापा को ये सब देखकर एक बहुत बड़ा सदमा लगता है, जिससे उनके सोचने की क्षमता ही खत्म हो जाती है। अब बाकी लोग जल्दी से वहां खड़ी बोट के जरिए भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन बोट स्टार्ट ही नहीं होती और वहीं निक्की के पापा को समुद्र के बीचों बीच एक बोट होने के हैलुसिनेशन शुरू हो जाते हैं, इसीलिए वो बीच समुद्र में भागने की कोशिश करते हैं और तभी एक पत्थर से टकराकर मारे जाते हैं। ये देखकर निक्की की माँ बहुत रोती है, पर वो कुछ नहीं कर पाती। फिर हम देखते हैं कि ये सब कैमरे के जरिए देखकर विश्वाक सेन हंस रहा है।
फिर हम देखते हैं मुन्ना नाम के आदमी को, जो कि अभी भी ट्राई करने में लगा था कि ये लेडी मेरी हो जाए। तभी वो औरत सोचती है कि ये डेयरिंग मैन है, यहाँ सेफ रहना है तो इसे अपना बनाना होगा। इसीलिए वो मुन्ना को अपने रूम में इनवाइट करती है, जहाँ ये दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। फिर मुन्ना उस लेडी से पूछता है कि विश्वाक सेन तुम्हारे क्या लगते थे? तब वो बताती है, वो मेरे सौतेले पापा थे। मेरे नाना एक बड़ी फार्मेसी कंपनी के मालिक थे, जिन्हें विश्वाक सेन के एक्सपेरिमेंट बहुत पसंद आए। इसीलिए उन्होंने विश्वाक सेन को मेंटल असाइलम से निकाल लिया और अपनी कंपनी में जॉब दे दी। विश्वाक ने भी मन लगाकर काम किया और कंपनी में नई नई मेडिसिन के जरिए काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया। फिर एक दिन नाना ने मेरी विधवा माँ की विश्वाक सेन से शादी कर दी, क्योंकि उन्हें विश्वाक सेन पर पूरा भरोसा था। हालांकि उसके कुछ महीने बाद ही मेरी माँ और नाना की मौत हो गई। सबको लगता था कि उन्हें विश्वाक ने ही मारा है, लेकिन कोई कुछ कर नहीं पाया। फिर बाद में विश्वाक ने मुझे और मेरे भाई को हॉस्टल भेज दिया और सारी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली, जिसके बारे में हम कुछ भी नहीं कर पाए। ये सुनकर मुन्ना कहता है, अब मैं तेरा और तेरी बेटी का ख्याल रखूंगा। वो लेडी मान जाती है। इधर विक्की हर तरफ झांसी को ढूंढ रहा होता है, पर वो उसे कहीं भी नहीं मिलती। फिर रात के समय हम उसी लड़के को देखते हैं जिसे उस बूढ़े आदमी ने कहा था, तुम मेरे भांजे नहीं हो सकते। वो चुपचाप बूढ़े आदमी के पास आता है और जब उसकी फैमिली सो रही होती है तो वो उसे जान से मार डालता है। फिर सीन फ्लैशबैक में जाता है, जहां एक लड़की को विश्वाक सेन का लेटर मिला था। वो अपने बॉयफ्रेंड से कहती है कि अगर तुम मेरे भाई बनकर चलोगे तो हम दोनों को विश्वाक सेन की प्रॉपर्टी से हिस्सा मिल जाएगा, और इसीलिए वो कपल भाई बहन बनकर यहाँ आए थे। यहाँ सबसे पहले इनकी सच्चाई झांसी के पति को पता चली थी, इसीलिए लड़के ने उसे जान से मार डाला था। और अब ये बूढ़ा आदमी भी सच जान गया तो लड़के ने इसे भी मार दिया। फिर जैसे ही ये दोनों किस करते हैं तो ये सब विश्वाक सेन कैमरे से देख रहा होता है। उसे काफ़ी गुस्सा आता है कि ये दोनों भाई बहन बनकर मुझे धोखा दे रहे थे। उसी वक्त माया वहां आती है और विश्वाक से कहती है, हमारा काम होने वाला है। तब विश्वाक तुरंत अपने एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू करने को कहता है। अब क्योंकि कुछ ही दिनों में विश्वाक की जान जा सकती है, इसीलिए समय बहुत कम है। इधर निक्की के पापा की लाश को ये लोग समुद्र किनारे दफना देते हैं और पूरी फैमिली वहीं सो जाती है, ताकि मौका मिलते ही बोट के जरिए ये लोग यहाँ से निकल पाए। वहीं हम आकाश को भी देखते हैं जो सबसे बचकर एक कोने में बैठा था। उसी समय वहां वो लेडी आती है जो अपने पति से कह रही थी, हमें सबको जान से मारना होगा वरना ये लोग हमें भी मार डालेंगे। अब यहाँ वो आकाश को आकर भड़काने लगती है कि तुम सबको मार दो, मैं तुम्हारा साथ दूंगी, और वो आकाश को एक चाकू भी देती है। तब आकाश वो चाकू लेकर उसी लेडी को जान से मार डालता है और गुस्से में आगे भाग जाता है। इधर बेसमेंट में हम निक्की को देखते हैं जो अलमारी से निकलकर वहां पड़ी क्रू मेंबर की ड्रेस पहन लेती है और सच जानने के लिए बाहर निकल जाती है।
अब रात के समय एकदम से भूकंप आता है और सबकी नींद खुल जाती है। वहीं जो फैमिली समुद्र किनारे सो रही थी वो देखते हैं कि उनकी फैमिली से एक आदमी गायब है। वो उसे ढूंढने लगते हैं पर वो कहीं भी नहीं मिलता। इससे सब लोग डर जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि वो दानव उसी फैमिली के एक आदमी को उठाकर रिस्ट्रिक्टेड एरिया में लेकर गया है, जिसे विक्की देख लेता है, पर गेट लॉक होने के कारण वो कुछ नहीं कर पाता। वहीं बेसमेंट में निक्की जब आगे बढ़ती है तो हम देखते हैं कि यहाँ तो वो सारे लोग हैं जो अब तक गायब हो चुके थे। ये देखकर तो निक्की के होश उड़ जाते हैं। और दोस्तों इसी के साथ एपिसोड 5 खत्म होता है। एपिसोड 6 के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि निक्की सच जानने के लिए क्रू मेंबर के साथ काम करने लगती है, पर ये भी विश्वाक सेन कैमरे से देख लेता है और निक्की को अपने पास बुला लेता है, जहां माया निक्की को बताती है कि अब तक कौन कौन मारा जा चुका है, जिसके बाद ये लोग निक्की को कैद कर लेते हैं। अब अगले दिन उस बूढ़े आदमी का बेटा जब अपने बाप को ढूंढने निकलता है तो ना उसे अपनी बीवी मिलती है और ना पिता। ये देखकर वो घबरा जाता है। इधर समुद्र किनारे वो पूरी फैमिली आपस में लड़ रही होती है कि अब हमें क्या करना चाहिए, जिस पर ये लोग आगे जाने का फैसला करते हैं। यहाँ वो आदमी थोड़ा आगे आता है तो उसे उसकी बीवी मरी हुई मिलती है और वहाँ पर मुन्ना का चाकू पड़ा था, जिससे उस आदमी को लगता है कि उसने ही मेरी बीवी को मारा है, इसीलिए वो मुन्ना को जान से मारने के लिए भागता है और दोनों के बीच लड़ाई होने लगती है। तभी वहाँ माया आकर लड़ाई बंद करवाती है और सब अपने अपने रूम में चले जाते हैं। यहाँ वो फैमिली जो आगे बढ़ रही थी उन्हें एक सर्वेंट नजर आता है जो छोटी सी बोट के जरिए यहाँ से भागने वाला था। तब ये लोग उन्हें भी अपने साथ ले चलने को कहते हैं, पर चूंकि बोट छोटी थी इसीलिए वो मना कर देता है। इससे गुस्से में दोनों के बीच बोट के लिए छीना झपटी होती है और इससे वो बोट भी खराब हो जाती है। ये देखकर ईशा को बहुत गुस्सा आता है। वो अकेले ये कहकर जंगल की ओर भाग जाती है कि अपनी फैमिली के साथ रही तो मैं पागल हो जाऊंगी। फिर हम उसी लड़के और लड़की को देखते हैं जो भाई बहन होने का नाटक कर रहे थे। वो दोनों यहाँ नशा किए हुए बैठे थे। इसके बाद विकी उसी सर्वेंट के रूम में आता है और रिस्ट्रिक्टेड एरिया का गेट खोलने वाला कार्ड चुरा कर चला जाता है। शायद से उस सर्वेंट ने ये नोटिस कर लिया था और वो अपने एक पालतू उल्लू के जरिए उस दानव तक ये मैसेज पहुंचा देता है कि विक्की को रोकना पड़ेगा। जिसके बाद वो दानव सीधा विक्की के सामने आता है। फिर इन दोनों की भयंकर लड़ाई होती है। इसमें दानव विक्की पर भारी पड़ रहा था। थोड़ी ही देर में उस लेडी का भाई जिसके साथ मुन्ना इंटीमेट हुआ था और उसकी बेटी वहां से गुजर रहे थे। तब दानव उनके सामने आ जाता है और यहाँ अपनी भांजी को बचाने के लिए वो आदमी दानव से भिड़ जाता है, लेकिन ये दानव उस आदमी को भी जान से मार डालता है। और जैसे ही वो लड़की की ओर आगे बढ़ रहा था तब विकी आकर उसे एक बड़े से पौधे में डाल देता है जो इंसानी मांस खाता था, और उसमें जाते ही वो दानव मारा जाता है।
दूसरी तरफ ईशा रोते हुए आती है और एक छोटे से तालाब में नहाने लगती है। तभी उसे वो दोनों कपल दिखते हैं जो वहां पर घूम रहे थे। वो उनसे बात करने लगती है, लेकिन वो लड़का तो नशे में आकर ईशा से ही ज़बरदस्ती करने लगता है। उसकी गर्लफ्रेंड नशे में होने के कारण कुछ नहीं कह पाती। इसके चलते ईशा उस लड़के का सर पत्थर पर दे मारती है और सर फटने से वो वहीं मारा जाता है। इधर हम उसी सर्वेंट को देखते हैं जिसे दानव का आधा शरीर मिलता है। वही समझ जाता है कि उन लोगों ने ही इसे मार डाला। यहाँ विक्की अब उस बच्चे को लेकर रिजॉर्ट में आता है जहाँ पर झांसी मौजूद थी। विक्की उससे पूछता है कि तुम कहाँ थी। इसी के साथ वो ये रिवील करता है कि मुझे पता चल गया है कि तुम ही मेरी बहन हो। लेकिन झांसी तो बिना कुछ बोले ही अंदर चली जाती है और यहीं पर एपिसोड 6 खत्म होता है। सो फ्रेंड्स, अब सिर्फ 2 ही एपिसोड बचे हैं इस सीरीज़ के। एपिसोड 7 की शुरुआत से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस आप देख सकें। अगेन हम बढ़ते हैं सीरीज़ की तरफ जिसके लास्ट 2 एपिसोड्स ही बचे हैं। सो एपिसोड 7 की स्टार्टिंग होती है उस लड़की से जिसके बॉयफ्रेंड को ईशा ने मार डाला था। अब वो लड़की ईशा को जान से मारने की कोशिश करती है, पर ईशा भागते भागते अपनी फैमिली तक पहुंच जाती है और फिर यहाँ से लड़की भाग निकलती है। इसके बाद झांसी माइक पर अनाउंस करती है कि सब लोग जो सच जानना चाहते हैं वो डिनर टेबल पर आकर मिली, और सब लोग वहीं चल देते हैं। फिर जैसे ही सब लोग डिनर टेबल पर आते हैं तो वहाँ पर झांसी आती है एंड यहाँ रिवील होता है कि झांसी कोई और नहीं विश्वाक सेन ही है। ये सुनकर तो सब शौक हो जाते हैं। तब विश्वाक सेन बताता है, मुझे हमेशा से ही अमर बनना था, इसीलिए मैं ब्रेन पर एक्सपेरिमेंट करता रहा और अब जाकर जब मैं मरने वाला था तो मैंने अपनी सारी यादें इस झांसी के शरीर में डाल दी। इसके जरिए अब मैं कभी मरूंगा नहीं, बस शरीर बदलते रहेंगे। साथ ही विश्वाक सेन बताता है कि मैंने ही इस Island को बनाया है ताकि मैं आराम से एक्सपेरिमेंट कर सकूं और उसमें मेरा साथ दिया है माया ने। जिसके बाद मैंने यादें ट्रांसफ़र करने के लिए कई सारे लोगों पर ट्रायल की, पर वो लोग मरते रहे। फिर एक दिन मुझे समझ में आया कि सेम डीएनए वालों पर ट्रायल काम कर सकता है। इसी कारण मैंने अपने सारे रिश्तेदारों को इस Island पर बुला लिया और जितने भी लोग अब तक गायब हुए हैं वो सब ट्रायल के लिए यूज़ हो चुके हैं, पर उनमें से मेरे काम का कोई भी नहीं था। बाद में मिली मुझे झांसी, जिस पर मेरा ट्रायल काम कर गया और अब मैं झांसी की बॉडी में हूँ। ये सुनकर सब लोग विश्वाक सेन पर भड़क जाते हैं। तब वो रिवील करता है कि ये यहाँ परिवार वाले ही खूनी है और फिर वो वीडियो दिखाता है जिसमें इन लोगों ने एक दूसरे को कैसे मारा था। ये देखकर वो आदमी आकाश को मारने बढ़ता है जिसने उसकी बीवी को मारा, पर विश्वाक सेन उसे रोक देता है। वो अनाउंस करता है, तुम में से ही एक मेरी कंपनी का सीईओ बनेगा। ये कहकर वो वहां से चला जाता है। सब लोग आपस में लड़ने लगते हैं। इसी वक्त वो आदमी आकाश को जान से मारने के लिए उसके पीछे भागता है और आकाश अपनी जान बचाने के लिए जंगल में चला जाता है। इसके बाद विक्की और मुन्ना विश्वाक सेन के बाकी लोगों को मारते हैं और वहां से निकल लेते हैं।
वहीं दूसरी तरफ आकाश पर वो आदमी हमला कर देता है और उसके पैर में लकड़ी घुसा देता है। हालांकि आकाश गुस्से में उस आदमी को भी जान से मार डालता है। इधर विक्की सारे बचे हुए लोगों के पास आता है और उन्हें बीच पर जाने को कहता है ताकि मौका मिलते ही सब लोग बोट से भाग सके। फिर विक्की खुद रिस्ट्रिक्टेड एरिया में जाने लगता है, जिसके साथ मुन्ना भी हो लेता है। इसके बाद सब अपने अपने रास्ते निकल लेते हैं। अब हम देखते हैं कि विक्की और मुन्ना रिस्ट्रिक्टेड एरिया में आ गए हैं, पर उन्हें अंदर जाने का रास्ता नहीं मिला। तभी एक झाड़ी से गेट खुलता है जिसमें से माया आती है। वो विक्की को अंदर बुला लेती है। हालांकि मुन्ना बाहर ही रह जाता है। और यहीं पर एपिसोड 7 खत्म होता है। अब आता है फ्रेंड्स इस सीरीज़ का लास्ट एपिसोड, जिसके स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि विक्की लैब में आता है, जहां विश्वाक सेन झांसी के शरीर में जवान महसूस कर रहा था। वो विक्की को कहता है कि अब मैं भगवान बन चुका हूँ। तब विक्की काफ़ी कोशिश करता है कि विश्वाक सेन कुछ भी करके उसकी बहन को ठीक कर दे, पर विश्वाक उसका मजाक बना देता है। उसी दौरान विक्की को सर्वेंट के हाथ पर एक टैटू दिखता है और उसे याद आता है कि ये तो वही टैटू है जिसने मेरी माँ को मारा था। फिर वो विश्वाक सेन से पूछता है, तुमने मेरी माँ को क्यों मरवाया? इस पर विश्वाक बताता है, तुम्हारी माँ से मुझे बहुत प्यार था, मैं उससे शादी भी करने वाला था, पर फार्मा कंपनी के मालिक ने मुझे उसकी बेटी का हाथ दे दिया और पैसे के लालच में मैंने हाँ कर दी और तुम्हारी माँ मुझसे दूर हो गई। बाद में उसे मेरी एक एक्सपेरिमेंट की डायरी मिली जिसके बारे में वो दुनिया को बताने वाली थी, इसीलिए मुझे उसे मरवाना पड़ा। इधर हम एक बड़ी बोट के पास उसी आदमी को देखते हैं जो यहाँ से भागने वाला था। तभी सारे लोग उसके पास आ जाते हैं और अपने लिए चप्पू बनाने लगते हैं ताकि सब एक साथ निकल सके। ऐसे में विश्वाक सेन सबको देख रहा था कि ये लोग बच के कैसे जाएंगे। तब विक्की कहता है, तुम्हारा काम तो हो गया है, अब बाकी लोगों को जाने दो। पर विश्वाक कहता है, ये लोग मेरे बारे में दुनिया को बता सकते हैं, इसीलिए इन्हें भी मरना होगा। जिसके बाद वो अपने आदमी से सबको मारने के लिए कहता है। तब विक्की उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन माया उसे नशे का इंजेक्शन लगा देती है। वो आदमी सबको मारने निकल जाता है। यहाँ बोट के पास वो लड़की भी आ जाती है जिसने ईशा को मारने की कोशिश की थी, साथ ही आकाश भी यहाँ इनके साथ आ गया था। जिसके बाद सब एक साथ निकलने वाले थे। तभी लैब में विक्की नशे की हालत में झांसी के गले पर चाकू लगा देता है और माया से उस आदमी को रोकने के लिए कहता है। पर विश्वाक माया से कहता है, ये अपनी बहन को कभी नहीं मारेगा, तुम कुछ मत करो। फिर हम देखते हैं कि मुन्ना उसे सर्वेंट से भिड़ चुका है और यहाँ विक्की सच में झांसी को चाकू मारकर माइक पर अनाउंस कर देता है, सब लोग भाग जाओ। और वो सर्वेंट को ऑर्डर देता है कि तुम चुपचाप लैब में आ जाओ वरना तुम्हारे मालिक को मार दूंगा। तब वो सर्वेंट पहले तो मुन्ना को जान से मारता है और लैब की ओर जाने लगता है।
यहाँ माया विक्की से कहती है, झांसी का खून बहुत बह गया है, इससे उसका बच्चा भी मारा जाएगा। जिस पर विक्की उसे बचाने को कहता है, लेकिन इसी के साथ उसे ये डर भी था कि विश्वाक सेन का क्या किया जाए। फिर विक्की जैसे बेहोश होने वाला था तो माया कहती है, मुझे तुमसे प्यार हो गया था और मैं चाहती थी कि तुम में विश्वाक सेन की यादें ट्रांसफ़र हो जाए ताकि हम हमेशा साथ रहे। पर विक्की बेहोश हो जाता है और माया सर्वेंट को अनाउंस करके कहती है, जाओ बाकी लोगों को मार डालो। जिसके बाद सर्वेंट वहां पहुंचता है और मौका मिलते ही आकाश उसकी छाती में लकड़ी घुसा देता है, जिससे वो मारा जाता है। इधर लैब में निक्की को एकदम से होश आता है और वो कुछ केमिकल लेकर बाहर निकल जाती है। वहीं हम देखते हैं कि अब झांसी की जान को भी खतरा है, इसीलिए माया विक्की में बेहोशी की हालत में ही विश्वाक सेन की मेमोरी ट्रांसफ़र कर देती है। हालांकि इसी बीच निक्की ने मेन ट्रांसफॉर्म में केमिकल डाल दिया था, जिसके कारण पूरी मेमोरी ट्रांसफ़र नहीं हो पाती। वहाँ छोटा सा धमाका हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि सर्वेंट अभी भी जिंदा है और उससे सब लोग लड़ रहे हैं। तभी वो आकाश और ईशा को मार डालता है और जैसे ही वो आगे बढ़ता है तब वहाँ ऊपर से विक्की बंदूक लेकर आता है और लाइन से सारे लोगों को जान से मार डालता है। यानी कि अब विक्की पूरी तरह से विश्वाक सेन बन चुका है। इसके बाद विक्की और माया करीब आते हैं और ये लोग यहाँ से शहर की ओर निकल जाते हैं। अब हमें कुछ दिनों के बाद का सीन दिखाते हैं जहां माया ने विक्की को कंपनी का सीईओ बना दिया है। और जब विक्की माइक पर स्पीच देने आता है तो उस स्पीच के दौरान ही कुछ अजीब महसूस होता है और यहीं पर सीन कट हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि विक्की और माया क्लोज आ रहे हैं, जो असल में विश्वाक सेन ही है। तब माया कहती है, विश्वाक सेन तुम और मैं इस पूरी दुनिया पर राज करेंगे। रिपीट। तब माया कहती है, विश्वाक सेन तुम और मैं इस पूरी दुनिया पर राज करेंगे, जिस पर विक्की भी हाँ कह देता है। हालांकि विक्की टेंशन में नजर आ रहा था। और फिर तभी हम एक कमरे में झांसी को देखते हैं। यानी हो सकता है कि विक्की और झांसी दोनों में ही आधी आधी विश्वाक सेन की मेमोरी हो, क्योंकि ट्रांसफर तो ठीक तरह से हो नहीं पाया था। और इसी के साथ यहाँ पर ये वेब सीरीज़ खत्म होती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये सीरीज़ का एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो। हमें कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then, good bye.